Shweta's Flavours की किचन में आप सबका फिर से स्वागत है। तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही मज़ेदार, एकदम सीजनल ट्रेंडी वाला आंवला और मिर्ची का इंस्टेंट अचार। तो इसके लिए हमने लिए हैं 250 ग्राम आंवला, जिनको मैंने वॉश करके थोड़ा सा पानी डाल के बस हल्का सा बॉईल करने रख दिया था। बहुत जल्दी से बॉईल हो जाते हैं और साथ में मैंने ले लिए तीखी वाली हरी मिर्च। तो बस 10 मिनट के अंदर अंदर ये जो आंवले हैं ना, देखिए ये किस तरह से ब्रेक हो गए, इसकी जो कलियाँ हैं ना वो सब अलग अलग हो गई हैं। That means कि ये आंवले पक गए हैं। तो बस फटाफट से इनको प्लेट में निकाल लिया और सारी कलियाँ ना अलग अलग कर ली। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी इंस्टेंट अचार बनता है। ब्रेकफास्ट में यूज़ कर सकते हैं, लंच में यूज़ कर सकते हैं, पराठा, सब्जी, दाल, राइस, किसी के भी साथ। साथ में भरपूर मात्रा में विटामिन सी इसमें हमें मिल जाता है, तो आंवला ज़रूर खाना चाहिए। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत सारी बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ आने वाली हैं और बहुत सारे अमेजिंग से वीडियोज़ हैं जो आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगने वाले हैं। मिर्ची को मैंने स्लिट कर लिया था। अब मैंने लिया है कढ़ाई में सरसों का तेल, उसमें मैंने डाला है राई और जीरा। और जैसे ही ये क्रैकल होगा मैंने इसमें डाल दिया है हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। बस इनको थोड़ा सा चला लेंगे कि मसाले हमारे बढ़िया से ना पक जाएं। उसके बाद में मैंने इसमें ऐड किया है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और फटाफट से डाल दिए आंवले। मसाले हमारे जलने नहीं चाहिए, बस उसी टाइम पे मैंने फटाफट से आंवला डाल के मिर्ची भी डाल दी और बढ़िया से इनको ना चला दिया। आंवले हमारे ऑलरेडी बॉइल्ड हैं तो हमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही इंस्टेंटली, बहुत ही फटाफट से ये अचार तैयार हो जाएगा। साथ में डाल दिया है नमक अकॉर्डिंग टू your test. और बस फिर क्या करना है, थोड़ा सा चला के हम इसे लिड लगा के ढक देंगे। थोड़ी सी मिर्ची भी अच्छे से पक जाएगी, बस अचार हमारा प्रिपेयर्ड। तो इस तरह से देखिए आंवला और मिर्ची का अचार कितना जल्दी झटपट इंस्टेंटली तैयार हो जाता है। 10-15 मिनट में आपका अचार बिल्कुल बनके रेडी है। आप इसको एंजॉय कीजिए, रेलिश कीजिए। वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपीज आती रहेंगी आपके लिए। Thanks for watching the video.